हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम राकेश वर्मा और मेरे यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में जानेंगे अति लघु उत्तरीय प्रश्न उत्तर, जो आपकी राज्य सेवा मुख्य परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण रहेंगे और इनका उत्तर हमें एक से दो पंक्ति में देना होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, मजनू खां काकशाह कौन था? तो उत्तर में रहेगा, यह अकबर का एक सेनापति था और इसने पंद्रह सौ उनहत्तर ईसा में कलिंजर अभियान किया और उस समय का राजा, वहाँ का राजा रामचंद्र था। अगला क्वेश्चन है, सर एम विश्वेश्वरैया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो उत्तर में रहेगा, इन्होंने उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में अपनी पुस्तक the plant economy for India में राष्ट्रीय आय को दस वर्षों में दोगुना करने का लक्ष्य रखा और इन्हें भारत की योजना का जनक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन जीरो ऑवर क्या था? तो आठ अगस्त उन्नीस सौ बयालीस की आधी रात के बाद ही अंग्रेजी हुकूमत ने ऑपरेशन जीरो ऑवर के तहत कांग्रेस के सभी महत्वपूर्ण नेताओं को गिरफ्तार कर लिया था और अंग्रेजों ने यह ऑपरेशन भारत छोड़ो आंदोलन को विफल करने के उद्देश्य से किया था। अगला क्वेश्चन है, माधवाचार्य कौन थे? तो यह भक्ति आंदोलन के एक प्रमुख संत थे। इन्होंने शंकराचार्य और रामानुज दोनों के मतों का विरोध किया और अपने मत द्वैतवाद का प्रतिपादन किया। अगला क्वेश्चन है, बुलंद दरवाजा कहाँ स्थित है? तो इसका निर्माण मुगल सम्राट अकबर ने करवाया था और गुजरात की विजय की याद में राजधानी फतेहपुर सीकरी में इसका निर्माण करवाया गया। अगला क्वेश्चन है, नेचुरल हिस्टोरिका प्रसिद्ध रचना किसकी है? तो यह पिलानी की प्रसिद्ध रचना है और इस ग्रंथ से भारतीय पशुओं, पौधों और खनिज पदार्थों की जानकारी मिलती है। अगला क्वेश्चन है, सैयद गेसुदराज कौन थे? तो यह एक प्रसिद्ध सूफी संत थे, विद्वान एवं चिंतक के रूप में जाने जाते थे और इस सूफियों के चिश्ती विचारधारा के विचारक प्रचारक थे विचारधारा के प्रचारक थे। अगला क्वेश्चन है, आल्हा ऊदल कौन थे? तो यह चंदेल शासक परमल अर्थात परमार्दिदेव के सेनापति थे और ग्यारह सौ बयासी में पृथ्वीराज चौहान के आक्रमण का सामना करने के बाद ये वीरगति को प्राप्त हुए थे। अगला क्वेश्चन है, बाल रामायण के रचनाकार कौन थे? तो इसकी रचना प्रसिद्ध विद्वान राजशेखर ने की थी और इसके अलावा इन्होंने भुवन कोश, कर्पूर मंजरी जैसे अनेक ग्रंथों की रचना की। अगला क्वेश्चन है, बाबा फरीद कौन थे? तो यह चिश्ती संतों में सबसे महान सूफी संत थे। इनका नाम शेख फरीदुद्दीन गंज शंकर था और इनका विवाह सुल्तान बलबन की पुत्री हुजैरा के साथ हुआ था।
अगला क्वेश्चन है, राजतरंगिणी के रचनाकार कौन थे? तो इस प्रसिद्ध ऐतिहासिक ग्रंथ के रचनाकार कल्हण थे और इस ग्रंथ से कश्मीर के हिंदू राज्य का इतिहास ज्ञात होता है। अगला क्वेश्चन है, आबू का दिलवाड़ा मंदिर कहाँ स्थित है और इसका निर्माण किसने करवाया? तो इसका निर्माण गुजरात के चालुक्य सोलंकी शासक भीमदेव प्रथम के सामंत बिमल शाह ने करवाया था और यह संगमरमर से बना जैन मंदिर है। अगला क्वेश्चन है, अटाला मस्जिद का निर्माण कब और किसने करवाया? तो इसका निर्माण जौनपुर में इब्राहिम शाह शर्की ने करवाया था और इसका निर्माण लगभग चौदह सौ आठ ईसा में हुआ था। अगला क्वेश्चन है, रैयतएआला से आप क्या समझते हैं? तो यह एक उपाधि है जिसे सल्तनत काल के शासक खिज्र खां ने धारण किया था और खिज्र खां को सैयद वंश का संस्थापक माना जाता है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। Thank you.